Hello everyone, welcome to Exam-Grit. आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं NFST fellowship के बारे में, national fellowship for scheduled tribe. इससे पहले हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं एनएफएससी स्कॉलरशिप, ठीक है, एनएफओबीसी के बारे में, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए, और आपका MANF Maulana Azad national fellowship for minority students के लिए। तो इनमें डिफरेंस क्या है, ये तीनों जो आपकी फेलोशिप होती हैं ये यूजीसी नेट एग्जाम के बेस पे आपको मिलती हैं, मेरिट लिस्ट बनाई जाती है, यूजीसी नेट जिन्होंने क्वालिफाई किया है और जिनका जेआरएफ कुछ ही परसेंट से रह गया है उनके यहाँ पे नाम आने के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको हेल्प करती हैं mphil phd अगर आप करना चाहते हो, और अगर आप एससी, ओबीसी या माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हो तो यहाँ पे आपके अवार्ड लेटर आपको प्रोवाइड किया जाता है। NFST से अलग कैसे है, थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि ये जो आपकी फेलोशिप हैं ये तीनों, ये आपको यूजीसी फंड करती है, ठीक है, डायरेक्टली यूजीसी के द्वारा आपको ये फंड की जाती हैं। बट आपका NFST जो है नेशनल फेलोशिप शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए, इसके लिए आपका अलग से मिनिस्ट्री है जो कि इसे रेगुलेट करती है, वो मिनिस्ट्री है आपकी ministry of tribal affairs, ठीक है, tribal affairs को जो करती हैं। तो इसके अंदर ही हम पढ़ेंगे कि क्या क्या गाइडलाइंस हैं। इस फेलोशिप को आप किस नाम से जानते हो, national fellowship and scholarship for higher education of scheduled tribe students, ठीक है। तो इसके अंदर आपके हम पढ़ेंगे कि कौन सी नेशनल फेलोशिप है और क्या क्या आपको कितना कितना अमाउंट मिलता है। ये रेगुलेशंस जो हैं आपकी इस अकेडमिक ईयर तक के लिए बनाई गई हैं। कंटेंट आपका क्या क्या है इसके अंदर, बहुत सारा कंटेंट आपको अवेलेबल है, बट मैं जो इस वीडियो में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको टॉपिक बताने वाली हूँ जो इस वीडियो से रिलेटेड हैं। ओके, सबसे पहले आपका इंट्रोडक्शन है। इंट्रोडक्शन क्या है कि आपका ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, ठीक है, एक सेंट्रल स्कीम है आपकी और फुली फंड की जाती है ministry of tribal affairs के द्वारा, ठीक है। ministry of tribal affairs इसे फुली फंड करती है और किसके लिए करती है, meritorious students, ST students. तो जो भी एसटी स्टूडेंट्स होते हैं, शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं, उनमें जो बहुत अच्छे जो मार्क्स अटेन करने वाले स्टूडेंट्स हैं, बहुत अच्छे हैं पढ़ने में, उनको ये फेलोशिप और स्कॉलरशिप आपकी दी जाती है ताकि वो अच्छे से अपनी हायर एजुकेशन को परस्यू कर सकें। अब यहाँ पे आपको जानने वाली बात है कि इसके अंदर आपकी दो स्कीम आती हैं, ठीक है। एक आती है आपकी नेशनल फेलोशिप स्कीम जिसको आप एनएफएस बोलते हो, नेशनल फेलोशिप स्कीम, और एक होती है आपकी नेशनल स्कॉलरशिप स्कीम जिसको आप बोलते हो NSS, national scholarship scheme. अब दोनों में डिफरेंस क्या है, एनएफएस जो फेलोशिप स्कीम है वो तो दी जाती है उन कैंडिडेट्स को जो mphil या phd अपनी कर रहे हैं, ठीक है, mphil phd कर रहे हैं उनको दी जाती है। और जो आपकी एनएसएस है, नेशनल स्कॉलरशिप स्कीम, ये जो भी candidate ST students under graduation या पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स कर रहे हैं उसके लिए इनको स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है। तो हम इस वीडियो में पढ़ेंगे नेशनल फेलोशिप स्कीम के बारे में, क्योंकि हम mphil और phd स्टूडेंट्स के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो इससे रिलेटेड हम यहाँ पे डिटेल में पढ़ते हैं कि क्या क्या आपका स्कीम है ये। तो सबसे पहला आपका नेशनल फेलोशिप स्कीम, ऑब्जेक्टिव क्या है मैंने बता दिया था। मेन ऑब्जेक्टिव किसी भी फेलोशिप का होता है कि फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड कराना, ठीक है। तो फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड कराता है ये मेरिटोरियस शेड्यूल्ड ट्राइब स्टूडेंट्स को, ताकि कि वो अपनी अच्छे से क्या कर सकें, हायर एजुकेशन परस्यू कर सकें, मतलब कि अपना mphil और phd जो कर रहे हैं वो बहुत अच्छे से कर सकें और उनको फाइनेंशियली इतना डिपेंड रहने की ज़रूरत ना हो, उनको प्रोवाइड कराई जाएगी। ओके, और यहाँ पे आपका ये एक और चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि ये यहाँ पे आपको यूजीसी नेट एग्ज़ाम देने के लिए यहाँ पे क्राइटेरिया नहीं है कि आ, वो मुझे पता नहीं है रिसेंट अपडेट में क्या है, बट इनकी वेबसाइट पे जो मुझे मिला है ये पीडीएफ मैंने ministry of tribal affairs से ही लिया है और उसके अंदर कहीं भी मेंशन नहीं था आपका कि यूजीसी नेट देना होगा। यहाँ पे बस ये मेंशन था कि आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो, ठीक है, और पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद आपने mphil और phd में एडमिशन ले लिया हो तो उसके बेस पे आपको ये फेलोशिप प्रोवाइड की जाती है। और यहाँ पे अब आप बोलोगे कि किस मतलब कैसे सिलेक्शन किया जाता है, तो जो भी आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में परसेंटेज है उसके बेस पे जो है मेरिट लिस्ट बनाई जाती है यहाँ पे। ओके, और फीचर क्या है आपके, मेन करेक्टरिस्टिक क्या है स्कीम का कि ये आपको mphil और phd करने के लिए प्रोवाइड की जाती है। जिन्होंने, जिन स्टूडेंट्स ने, जिन एसटी स्टूडेंट्स ने पोस्ट ग्रेजुएशन या मास्टर डिग्री जो है वो ले ली है, उसके बाद उन्होंने mphil और phd कर रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पे ये फेलोशिप जो है वो प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। उसके बाद एलिजिबिलिटी एंड कोर्स ड्यूरेशन, तो इसके अंदर भी सेम आपका जैसे जेआरएफ वाला सीन होता है उसी तरीके से आपका है। अगर आप mphil कर रहे हो तो आपको टू टू इयर्स के लिए मिलती है या date of submission of dissertation. तो यहाँ पे क्या होता है, जब आप mphil करते हो तो आपको mphil जब आपकी होने वाली होती है तो उससे पहले आप क्या करते हो, डिसर्टेशन सबमिट करते हो। इसी तरीके से जब phd कर रहे हो तो एंड में आप क्या करते हो, phd के एंड में थीसिस सबमिट करते हो। तो यहाँ पे है कि mphil अगर आप कर रहे हो तो दो साल के लिए आपको मिलेगी, दो साल, या अगर जब आपने सबमिट कर दी अपनी डिसर्टेशन तो इसमें दो जो भी आपका जो डेट पहले हो जाएगी उस डेट तक आपको ये फेलोशिप मिलेगी। इसी तरीके से आप अगर इंटीग्रेटेड mphil phd कर रहे हो तो टोटल फाइव ईयर्स, जैसा सेम आपका उस केस में होता है ना जेआरएफ के केस में, वैसा ही यहाँ पे होगा। और अगर आप phd कर रहे हो तो भी आपको फाइव ईयर्स यहाँ पे बोला है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है आपका एलिजिबिलिटी, तो एलिजिबिलिटी यहाँ पे बता दिया है कि पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए और आपने शुड हैव टेकन एडमिशन। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये नहीं है कि आपने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है mphil phd में और आप इसके अंदर सेलेक्ट हो जाओगे। यहाँ पे पहला है कि आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है, कंप्लीट, और प्लस आपने है जो है mphil या phd में जो है ऑलरेडी एडमिशन ले लिया हो, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। M A N F, N F S C, N F O B C के केस में क्या होता था, जो mphil या phd में जिन्होंने एडमिशन ले लिया उनको प्रेफरेंस मिलता था। अगर वो कम पड़ जाते हैं तो आपके अदर स्टूडेंट्स भी आ जाते थे जिन्होंने अभी तक mphil phd में एडमिशन नहीं लिया है, तो वहाँ पे चांसेस होते थे नहीं लेने वालों के। बट यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद क्योंकि यूजीसी नेट इन्होंने लिमिट नहीं रखा है, इसलिए इन्होंने यहाँ पे मैंडेटरी किया है कि आपका पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए प्लस आपने mphil और phd में एडमिशन ले लिया हो, ठीक है। तो should have taken admission in the university covered under category, जो भी आपकी यूजीसी से एफिलिएटेड यूनिवर्सिटीज होती हैं, आपने उसमें mphil या phd में एडमिशन ले लिया हो। और दूसरा यहाँ पे कंडीशन है कि candidate should have should have minimum fifty five percent, तो आपका पीजी में जो है वो कम से कम आपका फिफ्टी फाइव परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए। तो ये दो आपकी एलिजिबिलिटी है। यहाँ पे कहीं पे मेंशन नहीं है कि यूजीसी नेट आपका होना चाहिए या कुछ भी, तो उसे मैं यहाँ पे बता नहीं रही हूँ आपको, ठीक है। तो बेसिक आपका क्राइटेरिया एलिजिबिलिटी ये है।
इसके अलावा यहाँ पे एक और चीज़ है जो जैसा आपका होता है एम ए एन एफ में होता है, मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप में क्या होता है, six lakh per annum, six lakh per annum से ज़्यादा इनकम नहीं होनी चाहिए। बट यहाँ पे क्या है, कोई इनकम क्राइटेरिया नहीं है, ठीक है, यहाँ पे कोई इनकम क्राइटेरिया नहीं है आपको इस स्कॉलरशिप या फेलोशिप में नाम आने के लिए कोई इनकम का क्राइटेरिया नहीं है कि इतना होना चाहिए इतना होना चाहिए, ठीक है। उसके साथ साथ आपका यहाँ पे एज लिमिट है। एज लिमिट क्या बोला है कि मैक्सिमम थर्टी सिक्स ईयर, तो इनफ है, थर्टी सिक्स ईयर मैक्सिमम है। और वो भी कौन सी डेट को ये कैलकुलेट की जाएगी, फर्स्ट डे ऑफ जुलाई, जो भी आप जिस जिस ईयर आपको अवार्ड लेटर मिला है उस ईयर में फर्स्ट जुलाई को जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा वो थर्टी सिक्स ईयर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे है कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटी कवर्ड है इस स्कीम के अंदर, तो ये आप या पढ़ लेना, ठीक है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो वहाँ से आप पीडीएफ डिटेल वाली पढ़ लेना, इतना टाइम नहीं है, बहुत लंबी आपकी ये पीडीएफ है। उसके अलावा है नंबर ऑफ फेलोशिप, ये इंपॉर्टेंट है कितने आपको फेलोशिप यहाँ पे मिलती हैं। तो mphil और phd करने के लिए आपको टोटल नंबर ऑफ फेलोशिप जो स्लॉट हैं आपके हैं सेवन फिफ्टी, तो सेवन फिफ्टी जो हैं यहाँ पे अवार्ड लेटर दिए जाते हैं, फेलोशिप दी जाती हैं, इंपॉर्टेंट है ये भी आपके लिए, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे आपका कैटेगरी वाइज भी थोड़ा सा रिजर्व किया गया है कि जो आपके दिव्यांगजन होते हैं उनको फाइव परसेंट अलॉट होगा, पी वी टी जी होते हैं जो आपके उनके लिए आपका ट्वेंटी फाइव और फीमेल अगर हैं two twenty five, S T others में आते हैं जो वो फोर सिक्सटी टू, तो ये टोटल मिला के आपका सेवन फिफ्टी होता है। तो यहाँ पे इन्होंने कैटेगरी वाइज भी जो है डिवाइड किया हुआ है, ओके। इसके अलावा आपका ये डिटेल में पढ़ लेना आप, हाँ इंपॉर्टेंट आपका वैल्यू ऑफ फेलोशिप, तो यहाँ पे कितना आपको फेलोशिप मिलता है, स्टाइपेंड मिलता है, वो आपको पता होना चाहिए। तो थोड़ा सा जो है डिफरेंस है mphil और phd के केस में। डिफरेंस तो क्या होगा, जैसे आपका जेआरएफ में होता है उसी तरीके का है सेम, mphil आपके दो साल के लिए होती है मैक्सिमम, ठीक है। तो यहाँ पे ह्यूमैनिटीज़ एंड सोशल साइंस से हो तो भी, और अगर साइंस इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी से हो तो भी आपको थर्टी वन थाउजेंड ही मिलेगा, ठीक है, जो कि टू ईयर्स के लिए मिलता है, आपको पता ही है। जैसे जेआरएफ भी होता है आपका mphil में, वो टू ईयर्स के लिए थर्टी वन थाउजेंड आपको पर मंथ मिलता है। इसी के साथ कॉन्टिजेंसी अलाउंस ये पर एनम मिलता है एक साल में, ठीक है। एक साल में आपको अगर ह्यूमैनिटी और सोशल साइंस से आप हो तो आपको टेन थाउजेंड कॉन्टिजेंसी मिलेगा थर्टी वन थाउजेंड के साथ, पर मंथ नहीं पर एनम, ठीक है। एक साल में दस हज़ार, ये thirty one thousand per month है, हर महीने इकतीस मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे एक साल में दस हज़ार मिलेंगे। और अगर आप साइंस इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी से हो तो कॉन्टिजेंसी आपका थोड़ा सा ज़्यादा है, वो है आपको ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है। इसके अलावा अगर आप phd कर रहे हो तो यहाँ पे फिर अगेन डिवाइड है ह्यूमैनिटीज़ और साइंस वगैरह के बेस पे। तो अगर आप क्या है दोनों से ही हो तो फर्स्ट टू ईयर्स के लिए आपको थर्टी वन थाउजेंड मिलता है दोनों केस में, जो आपका जेआरएफ में भी मिलता है सेम, आपको पता होगा शुरू के दो साल में आपको थर्टी वन थाउजेंड मिलता है, और जब रिमेनिंग में आप एसआरएफ में ट्रांसफर हो जाते हो तो थर्टी फाइव आपका इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। इसके साथ साथ कॉन्टिजेंसी भी आपका इंक्रीज होता है phd में, क्योंकि ज़्यादा आपको यहाँ पे एक्सपेंसेस होते हैं, तो यहाँ पे आपका ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड होता है किसके लिए, ह्यूमैनिटीज़ और सोशल साइंस के लिए। और अगर साइंस इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी बैकग्राउंड से हो तो वहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपका प्लस जो है कॉन्टिजेंसी आपको मिलेगा।
ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे बोला है H R A, house rent allowance जो है मंथली बेसिस पे, तो इन्होंने बोला है यूजीसी की रेट के अकॉर्डिंग मिलेगा वो आपको एट परसेंट, सिक्सटीन या ट्वेंटी फोर, ये डिपेंड करता है कौन सी सिटी में आप जो है रह रहे हो उस पर डिपेंड करता है आपका। ओके, उसके अलावा आपको एस्कॉर्ट अलाउंस मिलता है दिव्यांगजन को, जो अपने देख नहीं सकते हैं उन कैंडिडेट्स को, तो थोड़ा उनको हेल्पफुल हो जाता है, तो वो मिलना भी चाहिए, तो वो आपको टू थाउजेंड पर मंथ उनको मिलता है। ओके, अब ये रेट आपकी चेंज होती रहेंगी जैसे जैसे फेलोशिप का अमाउंट चेंज होता रहता है, ठीक है। ओके, इंपॉर्टेंट आ जाता है आपका सिलेक्शन प्रोसेस, किस तरीके से सिलेक्शन होता है। तो अनलाइक जैसे आपका एन एफ एस सी मैंने बताया था, N F O B C हो गया, एम ई एन एफ हो गया, वहाँ पे आप you ji C NET exam के बेस पे जो है you ji C merit list बनाती हैं, ठीक है। आपको अब जो है ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद से आपको अलग से अप्लाई नहीं करना होता है, आपके मेरिट लिस्ट प्रिपेयर होके आ जाती है। लेकिन यहाँ पे एन एफ एस टी में क्या होता है, ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको फिल करना होता है। ओके, और जो आपको एप्लीकेशन है वो आपको मिल जाएगी ऑनलाइन मोड के थ्रू और ऑनलाइन पोर्टल, जैसे मैंने बताया कि ministry of tribal affairs इसे फंड करती है, रेगुलेट करती है, तो उन्हीं की ही वेबसाइट पे आपको ये फेलोशिप का पोर्टल मिल जाता है। फेलोशिप ये रहा आपका fellowship dot tribal dot G O V dot in, ठीक है। मिनिस्ट्री ने डेवलप किया है इसे, और ये जब भी डेट आपका ओपन हो जाएंगे फिल करने के लिए तो ये अनाउंस पब्लिकली अनाउंस कर दिया जाएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम अपेयर हो रहे हो, फर्स्ट टाइम अपने आप को वहाँ पे रजिस्टर करा रहे हो, तो पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन भरना होगा, रजिस्टर करोगे उसके बाद आप लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। तो इस तरीके का आपका एक पोर्टल खुल के आ जाता है, ministry of tribal affairs यहाँ पे लिखा हुआ है आपका, ठीक है। ये आपका नेशनल ट्राइबल फेलोशिप पोर्टल है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाके चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपका ये रहा, अगर आप न्यू रजिस्ट्रेशन हो तो सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद आप यहाँ जाके लॉगिन कर सकते हो। और अगर जब, जब भी फॉर्म आते हैं लिंक मिल जाएगा, इसके अंदर जाके आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, इसके बाद इसी के अंदर आपका अबाउट द स्कीम है, आप यहाँ से चेक कर सकते हो। इंट्रोडक्शन है यहाँ पे, मेन बेसिक कि क्या इंट्रोडक्शन है जो मैं अभी आपको बता ही रही हूँ वही है आपका यहाँ पे गिवन है, ठीक है। कितनी सीट होती हैं, जो जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, कितने ड्यूरेशन के लिए दिया जाता है, कौन से आप लिंक से अप्लाई कर सकते हो। इसी के साथ साथ आप यहाँ पे गाइडलाइंस ऑफ स्कीम जो कि मैं अभी आपको बता ही रही हूँ, यहीं से मैंने डाउनलोड किया है, ठीक है। तो ये आपको pdf मिल जाएगी जिसको मैं अभी आपसे डिस्कस कर ही रही हूँ, तो ये यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आपको समझ आ गया होगा कहाँ पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना है। जब भी ओपन हो जाएंगे आपको पहले अपने आप को रजिस्टर कराना है, उसके बाद लॉगिन आईडी वगैरह यूज़ करके आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। सारी डिटेल यहाँ पे गिवन है कि क्या-क्या आपके डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, ये यहाँ पे मेंशन है, आपकी फ़ोटोज़ लगती है, टेंथ का सर्टिफिकेट, एसटी का सर्टिफिकेट, सब आप यहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका वेरिफिकेशन प्रोसेस किस तरीके से होता है, फिर सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, तो ये रहा आपका सिलेक्शन प्रोसीजर। एक मेरिट लिस्ट आपकी प्रिपेयर की जाती है, है ना, और किसके बेस पे, पोस्ट ग्रेजुएशन में जो आपके परसेंटेज हैं या मार्क्स हैं उसके बेस पे यहाँ पे आपकी एक मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाती है और उसके बेस पे बच्चों को सेलेक्ट किया जाता है, एसटी स्टूडेंट्स को। ओके, यहाँ पे जो कमेटी होती है सेलेक्ट करने वाली, उसमें कौन-कौन होते हैं ये गिवन है आपका, ठीक है। मेरिट लिस्ट आपकी कहाँ पब्लिश की जाती है, आपकी इनकी वेबसाइट पे आपको सब मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके डिटेल में चेक कर सकते हो। ओके, हाँ, यहाँ पे एक और चीज़ है कि कंप्लीशन ऑफ फॉर्मेलिटी, जैसे ही आपका नाम आ जाता है इसके अंदर, ठीक है, इस अवार्ड लेटर के अंदर, तो आपको जो है टाइम पीरियड कितना मिलता है कि आपको ये इस फेलोशिप को जल्दी से जल्दी अवेल करना है तो आपको ज्वाइन करना होगा। तो ये सब आपको डॉक्यूमेंट जो हैं वो आपको एक महीने के अंदर अंदर, ठीक है, जो भी आपको प्रोविजनल अवार्ड लेटर मिलेगा उसके एक महीने के अंदर अंदर आपको जो है ज्वाइन करना होगा, सारे भी डॉक्यूमेंट सबमिट वगैरह करके, ताकि कि आपको जो है ये फेलोशिप आप अवेल कर सको, ठीक है। तो टाइम पीरियड आपको मेंशन हो गया है कि जैसे आपका नाम आता है प्रोविजनल अवार्ड लेटर के अंदर, उसके एक महीने के अंदर अंदर आपको ज्वाइन करना होगा। इसके लिए जो भी डॉक्यूमेंट लगते हैं यूनिवर्सिटी में लगाने होंगे, ठीक है, अदरवाइज आपका ये कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका जो वैलिडिटी है वो एक महीने का है केवल, तो याद रखिएगा एक महीने के अंदर अंदर आपको सब कुछ सबमिट करना है और आपको ज्वाइन करना होगा इस फेलोशिप के लिए। अब किस तरीके से आपकी फेलोशिप रिलीज़ होती है ये सब आप पढ़ लीजिएगा। अगर आप अपनी यूनिवर्सिटी चेंज करना चाहते हो, फेलोशिप को ट्रांसफ़र करना चाहते हो एक यूनिवर्सिटी से दूसरी यूनिवर्सिटी, तो आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लगाना होता है, ऑनलाइन सबमिट करना होता है। क्या क्या अगर आप सब्जेक्ट और कोर्स चेंज करना चाहते हो या अपना कोर्स ही डिसकंटिन्यू करना चाहते हो, बंद करना चाहते हो, और आपका टेन्योर वगैरह, ये सब आप यहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है। और तो बाकी इतना ही था। ये दूसरा आपका स्कॉलरशिप वालों के लिए है, जो भी अंडर ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं उनके लिए है। तो एक और इन्फॉर्मेशन जो स्टूडेंट्स काफ़ी प्रॉब्लम होती है उनको या कन्फ्यूज़न होता है कि गैप पीरियड कितना होता है, गैप पीरियड कितना अलाउड है। तो वन ईयर का आपका गैप पीरियड अलाउड होता है। अभी गैप पीरियड है क्या, जैसे कि अगर आप mphil कर रहे हो तो टू ईयर में आपकी mphil हो जाती है, उसके बाद आप phd में क्या करते हो, phd करना चाहते हो। तो अगर आप चाहते हो कि mphil में आपको फेलोशिप मिल रही है वो आपकी phd में भी चलती रहे, तो उसमें क्या होता है कि आपका जो एक गैप है एडमिशन लेने का phd के अंदर वो एक साल का है, कि मतलब एक साल के अंदर अंदर आपको mphil अगर आपने कंप्लीट कर ली है तो mphil कंप्लीट करने के बाद एक साल के अंदर अंदर आपको phd में एडमिशन लेना होगा। अगर आप जो है ये फेलोशिप या कोई भी फेलोशिप आपकी, ठीक है, जे आर एफ हो या एन एफ एस सी हो, एन एफ ओ बी सी हो, तो कोई भी अगर आपको फेलोशिप जो है कंटिन्यू करनी है mphil से phd में, तो वहाँ पे आपको गैप पीरियड एक साल का मिलता है कि एक साल का टाइम पीरियड है, एक साल के अंदर अंदर एडमिशन ले लो phd में तो आपकी जो फेलोशिप है वो कंटिन्यू हो जाएगी। अगर एक साल से ज़्यादा आपको टाइम लगता है तो फिर आपका कैंसिल हो जाती है phd के लिए, फिर आपको दोबारा से अप्लाई करना होगा, दोबारा से एग्जाम देना होगा, जैसा भी प्रोसीजर होता है, ठीक है। तो गैप पीरियड आपका एक साल का अलाउड होता है, ये इंपॉर्टेंट है, मैंने बहुत जगह पढ़ा भी था, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, होप आपके डाउट क्लियर हों। अगर कोई प्रॉब्लम हो अभी भी तो आप पूछ लीजिएगा कमेंट सेक्शन में, और मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी वेबसाइट का भी, और ठीक है, और इस pdf का भी, तो आप वहां से डाउनलोड करके डिटेल इन्फॉर्मेशन यहाँ से पढ़ सकते हो। बाकी वीडियो के लिए thank you. अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। Thank you.